नमस्कार, VKBNews के सबसे खास, सबसे सटीक और महत्वपूर्ण पेशकश देश प्रदेश दुनिया में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मुंबई सिटी सिविल कोर्ट से बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान को झटका लगा है। जी हां, कोर्ट ने उनके पक्ष में कोई अंतरिम आदेश पास करने से इनकार कर दिया है। तो दुकानों के बड़े साइन बोर्ड मराठी में अनिवार्य करने के निर्णय से जहां व्यापारियों की मुश्किलें बढ़ गई है, वहीं दूसरी तरफ राजनीतिक श्रेय देने की होड़ मच गई है। इसी बीच मुंबईकरों के लिए बीएमसी बड़ी राहत लेकर आई है। अब 80 नागरिक की सुविधाएं घर बैठे व्हाट्सएप पर मिलेंगी। वहीं हिंगोली जिले के बसमत तहसील के आंबाचौड़ी में बैंक लूटने की नाकाम कोशिश हुई। हिंगोली जिला पुलिस ने महज दो घंटे में आरोपियों को धर दबोचा। उधर नए नियमों के कारण मेडिकल पीजी में जनरल कैटेगरी की सीटें बयालीस फीसदी घट गई है। इसलिए पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल एग्जामिनेशन या नीट में सामान्य श्रेणी के स्टूडेंट की मुश्किलें अब और भी बढ़ गई है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
मुंबई सिटी सिविल कोर्ट ने बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान के पक्ष में कोई अंतरिम आदेश पास करने से इनकार कर दिया। उन्होंने कथित मानहानि के लिए अपने एक पड़ोसी के खिलाफ मुकदमा दायर किया था। सलमान खान की ओर से दायर केस में दावा किया गया है कि मुंबई के पनवेल स्थित उनके फार्म हाउस के पास एक जमीन के मालिक केतन कक्कड़ ने एक यूट्यूब चैनल से बातचीत के दौरान उन्हें बदनाम करने की कोशिश की है। अभिनेता ने मांग की है कि उनके खिलाफ अपमानजनक कंटेंट को हटाया जाए और जिन भी प्लेटफॉर्म्स पर यह कंटेंट उपलब्ध कराया गया है उसे ब्लॉक किया जाए। सलमान खान ने अपने मुकदमे में यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को भी पक्षकार बताया है और मांग की है कि उन्हें अपनी वेबसाइट से उनके खिलाफ की गई आपत्तिजनक टिप्पणी को ब्लॉक करने के निर्देश दिए जाएं। इससे पहले 14 जनवरी को सिटी सिविल कोर्ट में जज अनिल एच लद्दाद ने सलमान खान के इस केस की सुनवाई की थी। केतन कक्कड़ का प्रतिनिधित्व करने वाले वकील आभा सिंह और आदित्य प्रताप ने कथित तौर पर इसका विरोध करते हुए कहा था कि उन्हें डॉक्यूमेंट्स देखने का समय नहीं मिला। अगर सलमान का मुकदमा दायर करने के लिए एक महीने तक इंतजार कर सकते हैं तो निश्चित रूप से केतन कक्कड़ को अपना जवाब देने के लिए कुछ समय दिया जाना चाहिए। महाराष्ट्र मंत्रिमंडल ने दुकानों के बड़े साइन बोर्ड मराठी में अनिवार्य करने का निर्णय किया था। इसके बाद से छोटी बड़ी सभी दुकानों पर बड़े अक्षरों में मराठी में साइन बोर्ड लगाने को लेकर राजनीतिक दलों में श्रेय लूटने की होड़ मच गई है। इससे व्यापारी सहम गए हैं।
वे अपनी और अपनी दुकान की सुरक्षा को लेकर चिंतित है। इसी बीच आईएमआईएम के सांसद इम्तियाज जलील ने ठाकरे सरकार से मांग की है कि लॉकडाउन के चलते दुकानदारों का बुरा हाल है, उनकी गुजर बजर मुश्किल है। वे दुकान के साइन बोर्ड बदलने के लिए पैसे कहां से लाएंगे? साइन बोर्ड बदलने का खर्चा सरकार उठाए। इस पर शिवसेना सांसद संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र में रहते हैं, यहाँ कारोबार करते हैं और मराठी का विरोध करते हैं, इसे कभी सहन नहीं किया जाएगा। सांसद जलील को ऐसी भाषा नहीं बोलनी चाहिए। उधर मनसे नेता संदीप देशपांडे ने धमकी भरे लहजे में कहा है कि दुकानदार सोच ले कि साइन बोर्ड बदलने का खर्च ज्यादा आएगा या दुकान के कांच बदलने का खर्च ज्यादा होगा। इसी बीच federation of retail traders and welfare association के अध्यक्ष वीरेंद्र शाह ने कहा कि दुकानों के बोर्ड मराठी में लिखने पर कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन फॉन्ट साइज को लेकर आपत्ति है। उन्होंने सरकार से इस बारे में दुकानदारों पर दबाव न डालने की गुजारिश की, साथ ही अपनी और अपनी दुकान की सुरक्षा की मांग भी की। मुंबईकरों को नागरिक सुविधाओं के लिए अब बीएमसी कार्यालय का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगा। बीएमसी की 80 नागरिक सुविधाएं घर बैठे व्हाट्सएप पर मिलेंगी। इनमें मैरिज, बर्थ और डेथ सर्टिफिकेट, बिल भुगतान, लाइसेंस और परमिशन के लिए apply, hospital, garden, school, Ganeshotsav permission जैसी अन्य सुविधाएं शामिल है। ऐसा करके बीएमसी देश की पहली ऐसी महानगर पालिका बन गई है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बीएमसी की व्हाट्सएप चैटबॉट सुविधा लॉन्च की। उन्होंने व्हाट्सएप नंबर आठ नौ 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 दो दो आठ नौ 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 जारी करते हुए कहा, इस पर लोग बीएमसी की सुविधाओं का लाभ 24 घंटे ले सकेंगे। आधुनिक तकनीक का लाभ सबको उपलब्ध होना चाहिए। बीएमसी के व्हाट्सएप नंबर पर मराठी में नमस्कार या अंग्रेजी में नमस्ते या हाय लिखकर भेजने पर अधिकृत जवाब प्राप्त होगा। उत्तर के बाद मराठी और इंग्लिश दो ऑप्शन उपलब्ध होंगे। इनमें से एक पर क्लिक करने पर तीन ऑप्शन मिलेंगे, नागरिक, व्यवसाय, पर्यटक। किसी एक पर क्लिक करने पर बीएमसी की सेवा सुविधा संबंधित ऑप्शन पर उपलब्ध होंगे। बीएमसी प्रशासन का मानना है कि लोगों को इससे बड़ी सुविधा मिलेगी और काम में पारदर्शिता भी बनी रहेगी। तमाम शिकायतों का अब तक एक ही जगह निपटारा हो सकेगा। हिंगोली जिले के बसमत तहसील के आंबाचौड़ी में बैंक लूटने की नाकाम कोशिश हुई। हिंगोली जिला पुलिस ने महज दो घंटे में आरोपियों को धर दबोचा। दरअसल आंबाचौंडी ग्राम में महाराष्ट्र ग्रामीण बैंक की शाखा है। 14 जनवरी की शाम लगभग साढ़े चार बजे बैंक के अधिकारी काम कर रहे थे कि अचानक काले रंग के पल्सर मोटरसाइकिल क्रमांक M H thirty eight F B पर सवार होकर तीन युवक बैंक के सामने आए। एक युवक बैंक के बाहर ही रुक गया और अन्य दो युवक बैंक के अंदर घुस गए। दोनों लुटेरों ने बैंक में घुसते ही रिवॉल्वर निकाल ली और बैंक मैनेजर एवं कैशियर को धमकी देते हुए बैंक की रकम देने को कहा। मैनेजर ने रकम न होने की बात कही तो लुटेरों ने जाते जाते हवा में दो बार गोलियां चलाई। इस गोली से बैंक के दरवाजे में लगा कांच फूट गया और कैशियर नितिन ननवरे को चोट आई। इसके बाद वे फरार हो गए।
जानकारी मिलते ही पुलिस वहां पहुंची। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर सभी पुलिस थानों को नाकाबंदी के आदेश दिए गए और मात्र दो घंटे के अंदर ही लुटेरे दबोच लिए गए। उन्हें कुरुंदा पुलिस थाने में लाया गया। उनकी पहचान बसमत शहर के सोमवारपेट निवासी अयाज अहमद मोहम्मद गफूर, उत्तर प्रदेश बराई जिले के नानपारा निवासी शहबाज अंसारी जामिल अहमद तथा तीसरा आरोपी उत्तर प्रदेश के बनारस तहसील के गोरहारा निवासी संदीप मटरू यादव के रूप में हुई। ऑल इंडिया लेवल पर शैक्षणिक वर्ष 2022 में 27 फीसदी अन्य पिछड़ा वर्ग और 10 प्रतिशत आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग कोटा लागू होने से मेडिकल पीजी में जनरल कैटेगरी की सीटें बयालीस फीसदी घट गई है। इसलिए पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल एग्जामिनेशन या नीट में सामान्य श्रेणी के स्टूडेंट की मुश्किलें अब और भी बढ़ गई है। नए नियम के मुताबिक अब यदि किसी पब्लिक मेडिकल स्कूल की किसी विशेष शाखा में चार सीटें हैं, जिनमें से 50 फीसदी या दो सीटें होंगी, अखिल भारतीय कोटा के एक ओपन श्रेणी के उम्मीदवार को अब दो साल में एक बार इसमें शामिल होने का मौका मिलेगा, क्योंकि रोटेशनल आरक्षण लागू किया जाएगा। इससे पहले यदि किसी विभाग के पास अखिल भारतीय कोटे में से दो सीटें होती थी, तब यह सुनिश्चित किया जाता था कि एक सीट सामान्य श्रेणी के उम्मीदवार के लिए उपलब्ध हो, जबकि एक सीट को एससी और एसटी आरक्षित श्रेणियों के छात्रों के लिए रखा जाता था। मेडिकल एजुकेशन एंड रिसर्च के पूर्व निदेशक डॉक्टर प्रवीण शिंगारे के मुताबिक अब सामान्य श्रेणी के उम्मीदवार को दो साल में एक बार वह मौका मिलेगा। नए नियम का ही असर रहा कि मेडिकल काउंसलिंग कमेटी द्वारा सीट मैट्रिक्स के अनुसार अब सामान्य वर्ग में छात्रों की संख्या में बयालीस फीसदी यानी दो हज़ार सात सौ सैंतालीस सीटों की कमी देखी गई है, जबकि 2021 में ओपन मेरिट छात्रों के लिए छह हज़ार पाँच सौ छप्पन सीटें थी। इस साल यह संख्या घटकर 3,809 रह गई है।
देश में हर साल 24 जनवरी से गणतंत्र दिवस समारोह की शुरुआत होती है, लेकिन अब 23 जनवरी से ही इसकी शुरुआत हो जाएगी। भारत सरकार ने यह अहम फैसला लिया है। तो बहुजन समाज पार्टी ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए पहले चरण की अट्ठावन सीटों में तिरपन पर अपने उम्मीदवार तय किए हैं। वहीं भारतीय रेल ने भी एक बड़ा फैसला लिया है। इसके अनुसार अब ट्रेन के गार्ड को गार्ड नहीं कहा जाएगा, बल्कि अब वे ट्रेन मैनेजर कहलाएंगे। इसी बीच केरल हाईकोर्ट ने साफ किया है कि मॉल को पार्किंग शुल्क लेने का अधिकार नहीं है। कोर्ट ने यह टिप्पणी एर्नाकुलम के प्रसिद्ध लुलु इंटरनेशनल शॉपिंग मॉल द्वारा अपने ग्राहकों से पार्किंग शुल्क लेने का आरोप लगाने वाली याचिका पर सुनवाई के दौरान कही। उधर संयुक्त किसान मोर्चा की सिंघू बॉर्डर पर बैठक शुरू हो गई है। संयुक्त किसान मोर्चा की इस बैठक में गुरनाम चढ़ूनी, शिवकुमार कक्का जी सहित मोर्चा के सभी नेता मौजूद है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को जाने हमारे साथ।
अब से हर साल सुभाष चंद्र बोस की जयंती के साथ ही गणतंत्र दिवस समारोह की शुरुआत होगी।
भारत सरकार के सूत्रों ने इस खबर की पुष्टि की है। बता दें कि देश में हर साल 24 जनवरी से गणतंत्र दिवस समारोह की शुरुआत होती है, लेकिन अब 23 जनवरी से ही इसकी शुरुआत हो जाएगी। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को हुआ था। गौरतलब है कि 24 जनवरी से गणतंत्र दिवस की औपचारिक शुरुआत हो जाती है, जिसका समापन 29 जनवरी को बीटिंग the retreat कार्यक्रम के साथ हो जाता है। इस दौरान सेना की तीनों शाखाएं पारंपरिक धुन बजाते हुए मार्च करती है। विजय चौक में होने वाले इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि राष्ट्रपति होते हैं। इस दौरान राष्ट्रपति से गणतंत्र दिवस समारोह खत्म करने की अनुमति मांगी जाती है। अब नेताजी के जन्म दिवस 23 जनवरी से ही गणतंत्र दिवस की शुरुआत हो जाएगी। आमतौर पर समारोह में भाग लेने वाले सभी प्रदर्शनों की तैयारी अगस्त से ही शुरू हो जाती है। सभी प्रतिभागियों को 26 जनवरी से 600 घंटे पहले पहुंचना अनिवार्य होता है। इसके लिए इंडिया गेट के सामने कैंप लगता है। रिहर्सल के दौरान प्रतिभागियों को 12 किलोमीटर का सफर तय करना होता है, जबकि 26 जनवरी को उन्हें 9 किलोमीटर की दूरी तय करनी होती है। सभी कार्यक्रम पूर्व नियोजित होते हैं और इसके लिए कई दिन पहले से रिहर्सल किया जाता है। बहुजन समाज पार्टी ने उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए पहले चरण की अट्ठावन सीटों में तिरपन पर अपने उम्मीदवार तय कर लिए हैं। बसपा सुप्रीमो मायावती ने अपने जन्मदिन पर मीडिया को संबोधित करते हुए ये जानकारी दी। उन्होंने साथ ही बताया कि अन्य पांच सीटों पर भी दो तीन दिन में फैसला हो जाएगा। मायावती ने कहा कि मीडिया को मेरे खिलाफ कोई मुद्दा नहीं मिल रहा है तो वो आए दिन मेरे चुनाव लड़ने के मुद्दे को उछालते रहते हैं। मैं चार बार लोकसभा और तीन बार राज्यसभा की सदस्य रह चुकी हूँ। मैं अपनी पार्टी के हित में सीधा चुनाव लड़ने की जगह अपने कार्यकर्ताओं को जिताने का काम करूंगी। हमारे संविधान में ये व्यवस्था है कि कोई बिना चुनाव लड़े भी अपनी योग्यता से किसी प्रदेश का मुख्यमंत्री बन सकता है। मुझे पूरा भरोसा है कि इस बार बीएसपी 2007 की तरह सत्ता में लौटेगी और ओपिनियन पोल धरा का धरा रह जाएगा। साथ ही मायावती ने ऐलान किया कि उनकी पार्टी बसपा का किसी पार्टी के साथ कोई गठबंधन नहीं है। बसपा सुप्रीमो ने कहा कि लोग आकाश आनंद के भी चुनाव लड़ने की बात भी मीडिया में उछालते रहते हैं। वो मेरे निर्देशन में पार्टी के काम में लगा है। अगर मीडिया और विरोधी पार्टी आकाश आनंद के पीछे पड़े रहे तो मैं उसे अपनी पार्टी में और बढ़ावा दूंगी। अब ट्रेन के गार्ड को गार्ड नहीं कहा जाएगा, बल्कि वे अब ट्रेन मैनेजर कहलाएंगे। रेलवे ने इस फैसले को लेकर आधिकारिक आदेश जारी किया है। रेलवे के अधिकारियों के मुताबिक रेल कर्मचारी संघों की लंबे समय से पोस्ट में बदलाव करने की मांग थी, लेकिन गार्ड के कामों में कोई बदलाव नहीं किया जाएगा। असिस्टेंट गार्ड को असिस्टेंट पैसेंजर ट्रेन मैनेजर और सीनियर पैसेंजर गार्ड को सीनियर पैसेंजर ट्रेन मैनेजर के रूप में फिर से नामित किया गया है। हालांकि उन्हें पहले की तरह ही सैलरी मिलती रहेगी। बता दें कि गार्ड की शुरुआती सैलरी करीब तीस हजार रुपए है। इसके अलावा उन्हें कई तरह के भत्ते भी दिए जाते हैं। उदाहरण के लिए मालगाड़ी के गार्ड को हर किलोमीटर के हिसाब से भी भत्ते दिए जाते हैं।
लिहाजा उन्हें कुल मिलाकर करीब साठ हजार रुपए मिलते हैं। कहा जा रहा है कि रेलवे अब कॉरपोरेट की तरह अपनी इमेज बदलने में जुटा है। हाल ही में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष को सीईओ का नाम दिया गया था। अधिकारियों ने कहा कि रेलवे प्राइवेट कंपनियों को ट्रेनों के संचालन की अनुमति देने की योजना बना रहा है, लिहाजा नामकरण में ये बदलाव स्वाभाविक है और रेलवे के आधुनिकीकरण के अनुरूप है। एक अधिकारी ने कहा, ये काफी उपयुक्त होगा कि ट्रेन गार्ड के मौजूदा पदनाम को ट्रेन मैनेजर में बदल दिया जाए, जो बिना किसी वित्तीय प्रभाव के उनके लिए एक सम्मानजनक पदनाम होगा, ताकि वे समाज में एक सम्मानजनक जीवन जी सके। केरल हाई कोर्ट ने साफ किया है कि मॉल को पार्किंग शुल्क लेने का अधिकार नहीं है। कोर्ट ने ये टिप्पणी एर्नाकुलम के प्रसिद्ध लुलु इंटरनेशनल शॉपिंग मॉल द्वारा अपने ग्राहकों से पार्किंग शुल्क लेने का आरोप लगाने वाली याचिका पर सुनवाई के दौरान कही। इस मामले पर 28 जनवरी को अगली सुनवाई होगी। केरल हाई कोर्ट ने कलामासेरी नगर पालिका से पूछा कि क्या उसने एर्नाकुलम में लुलु इंटरनेशनल शॉपिंग मॉल को इसके लिए कोई लाइसेंस जारी किया है। न्यायमूर्ति पीवी कुन्नीकृष्णन ने कहा कि मॉल अवैध रूप से ग्राहकों से पार्किंग शुल्क ले रहा है। हालाँकि कोर्ट ने मॉल को पार्किंग शुल्क पर रोक लगाने के लिए नहीं कहा है। कोर्ट ने कहा कि नियमों के अनुसार पार्किंग की जगह दरअसल इमारत का एक हिस्सा है। एक इमारत परमिट इस शर्त पर जारी किया जाता है कि उसमें पार्किंग की जगह होगी। इस अंडरटेकिंग के आधार पर ही इमारत का निर्माण किया जाता है। सवाल यह है कि निर्माण के बाद क्या मालिक पार्किंग फीस ले सकता है। कोर्ट ने कहा कि प्रथम दृष्टया मेरी राय में मॉल कार पार्किंग फीस नहीं ले सकते हैं। अब मैं इस मुद्दे पर नगर पालिका का रुख जानना चाहता हूँ। याचिकाकर्ताओं की शिकायत थी कि लुलु मॉल बिना किसी अधिकार के पार्किंग फीस वसूल कर रहा है। ये याचिका फिल्म निर्देशक पॉली वडक्कन द्वारा दायर की गई है। संयुक्त किसान मोर्चा की सिंघू बॉर्डर पर बैठक शुरू हो गई है। संयुक्त किसान मोर्चा की इस बैठक में गुरनाम चढ़ूनी, शिवकुमार कक्काजी सहित मोर्चा के सभी नेता मौजूद हैं। वहीं बैठक में राकेश टिकैत नहीं आए, लेकिन उनकी ओर से युद्धवीर सिंह नैन मौजूद है। बैठक में इस बात की समीक्षा की जा रही है कि सरकार ने उनकी मांगों पर जो सहमति जताई थी उस पर कितना काम हुआ। इसके साथ ही संयुक्त किसान मोर्चा के निर्णय से इतर जो संगठन पंजाब के चुनाव में दावेदारी कर रहे हैं उनको लेकर भी कोई फैसला लिया जा सकता है। इसके अलावा कुछ किसान नेता एमएसपी पर बनी कमेटी को भंग करने की भी मांग कर रहे हैं। बता दें कि तीन नए कृषि कानूनों को रद्द करने, एमएसपी गारंटी कानून बनाने आदि मांगों को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा के नेतृत्व में एक साल से अधिक समय पर कुंडली बॉर्डर पर प्रदर्शन किया गया था। कानूनों को निरस्त करने के साथ ही अन्य मांगों पर सहमति बनने के बाद 11 दिसंबर 2021 को संयुक्त मोर्चा ने प्रदर्शन समाप्त करते हुए घर वापसी की थी। घर वापसी से पहले मोर्चा ने 15 जनवरी को फिर से बैठक कर उनकी मांगों के संबंध में सरकार द्वारा की गई कार्रवाई की समीक्षा का ऐलान किया था।
पाकिस्तान अब एक नया स्कीम लेकर आया है। इसके तहत वो विदेशियों को निवेश के बदले स्थायी निवासी का दर्जा देने जा रहा है। इसके लिए आवेदकों को करीब चौहत्तर लाख रुपए से लेकर दो करोड़ रुपए का निवेश रियल एस्टेट में कराना होगा। वहीं सीबीआई ने विशेष अदालत में कहा कि ब्रिटिश सरकार ने भारत सरकार के साथ इस शर्त पर अगस्टा वेस्टलैंड की जानकारी साझा की है कि इसका उपयोग भारतीय अदालत में ही किया जाएगा। इसी बीच नेपाल ने चीन से सटे ट्राई जंक्शन के पास लिपुलेख, लिम्पियाधुरा और कालापानी क्षेत्र पर फिर से अपना दावा किया है। तो अमेरिका के लॉस एंजलिस में ऑनलाइन डिलीवरी करने वाली गाड़ियों से पैकेट चुराए जा रहे हैं। रेलवे ट्रैक पर कचरे का अंबार बढ़ता ही जा रहा है। उधर श्रीलंका और मालदीव ने चीन की चाल को भांपने के बाद रणनीति बनानी शुरू कर दी है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को हमारे साथ जानें।
पाकिस्तान के सूचना एवं प्रसारण मंत्री फवाद चौधरी ने घोषणा की है कि सरकार ने विदेशी नागरिकों के लिए स्थायी निवास योजना की अनुमति देने का फैसला किया है। इसे रियल एस्टेट क्षेत्र में उनके निवेश से जोड़ा गया है। पाकिस्तान की पहली राष्ट्रीय सुरक्षा नीति के अनुसार फवाद ने कहा कि पाकिस्तान ने भू अर्थशास्त्र को अपने राष्ट्रीय सुरक्षा सिद्धांत के मूल के रूप में घोषित किया है। यही कारण है कि नई नीति ने विदेशियों को निवेश के बदले स्थायी निवासी का दर्जा प्राप्त करने की अनुमति दी है। तुर्की के नक्शे कदम पर चलते हुए पाकिस्तान की तहरीक इंसाफ के नेतृत्व वाली सरकार ने विदेशी नागरिकों के लिए स्थायी निवास योजना सुविधा शुरू करने का फैसला लिया है। इसके लिए आवेदकों को करीब चौहत्तर लाख रुपए से लेकर दो करोड़ रुपए का निवेश रियल एस्टेट में करना होगा। बता दें कि पिछले साल अगस्त में अफगानिस्तान पर तालिबान का कब्जा होने के बाद से अफगान तुर्की, मलेशिया और अन्य देशों में शरण लेने के लिए मजबूर हो रहे हैं। ऐसे लोगों को आकर्षित करने के लिए ही पाकिस्तान सरकार ने ये स्कीम लॉन्च की है। मंत्री ने कहा कि इसके अलावा इस योजना का मकसद कनाडा और अमेरिका में रहने वाले सिखों को टारगेट करना है, जो धार्मिक स्थलों में निवेश करने के इच्छुक हैं, खासकर करतारपुर कॉरिडोर। केंद्रीय जांच ब्यूरो ने सीबीआई की एक विशेष अदालत को सूचित किया कि एजेंसी 3600 करोड़ रुपए के वीवीआईपी हेलीकॉप्टर घोटाला मामले की जांच के संबंध में अनुरोध पत्र के जवाब में ब्रिटिश सरकार से प्राप्त कुछ महत्वपूर्ण सूचनाओं को अदालत के सामने पेश करने में असमर्थ है। सीबीआई ने कोर्ट से कहा कि ब्रिटिश सरकार ने भारत सरकार के साथ इस शर्त पर जानकारी साझा की कि इसका उपयोग भारतीय अदालत में नहीं किया जाएगा। सीबीआई अदालत भारतीय वायुसेना में अगस्ता वेस्टलैंड हेलीकॉप्टरों सौदे से जुड़े एक कथित बिचौलिए क्रिश्चियन मिशेल द्वारा दायर जमानत याचिका पर सुनवाई कर रही थी। सीबीआई के मामले में सहारोपी अगस्ता वेस्टलैंड द्वारा दोहरे खतरे की याचिका पर यह शर्त लगाई गई है। कंपनी ने तर्क दिया है कि एक इतालवी अदालत द्वारा पहले ही समान आरोपों पर मुकदमा चलाया जा चुका है। मामले की जानकारी रखने वाले लोगों ने ईटी को अगस्ता वेस्टलैंड द्वारा मिशेल को ब्रिटिश कंपनी के पक्ष में वीवीआईपी हेलीकॉप्टर सौदे को स्विंग कराने के लिए कमीशन के तौर पर भेजे गए पैसों से जुड़ी जानकारी दी। अगस्ता वेस्टलैंड कंपनी का उसकी इतालवी पेरेंट कंपनी में फिन मैकेनिका के साथ विलय कर दिया गया है। भारत सरकार लगातार अपने ब्रिटिश समकक्ष के साथ मामले को उठा रही है।
लिपुलेख पास एक बार फिर से चर्चा में है। कारण है उत्तराखंड के इस इलाके में सड़क को चौड़ा करने की योजना। भारत की इस योजना पर पड़ोसी देश नेपाल में हंगामा मचा हुआ है। स्थिति यह है कि नेपाल के सत्ताधारी के साथ ही विपक्षी दल भी भारत से नेपाल की संप्रभुता और क्षेत्रीय अखंडता को कमजोर नहीं करने की बात कर रहे हैं। इस कारण नेपाल ने चीन से सटे ट्राई जंक्शन के पास लिपुलेख, लिपियानधुरा और कालापानी क्षेत्र पर फिर से अपना दावा किया है। इतना ही नहीं, अपने दावे को सही ठहराने के लिए पहले एक नया राजनीतिक नक्शा भी जारी किया था। हैरानी की बात है कि नेपाल की गठबंधन वाली सरकार पिछले महीने पीएम नरेंद्र मोदी के सड़क के विस्तार को लेकर बयान पर अब तक चुप्पी साधे थी। अब नेपाल की सत्ताधारी पार्टी नेपाली कांग्रेस ने बयान जारी कर कहा है कि सड़क का और विस्तार करने का भारत का निर्णय आपत्तिजनक था। नेपाली कांग्रेस ने भारत से इस क्षेत्र से अपने सैनिकों को तुरंत वापस बुलाने की बात कही है। बयान में कहा गया है कि नेपाली कांग्रेस का मानना है कि लिपुलेख, लिपियानधुरा और कालापानी नेपाल के क्षेत्र है। नेपाल को इस भूगोल का उपयोग करने का अधिकार होना चाहिए। कालापानी में तैनात भारतीय सैनिकों को वापस किया जाना चाहिए। वहीं पीएम मोदी ने 30 दिसंबर को हल्द्वानी में एक सार्वजनिक कार्यक्रम में कहा था कि भारत ने Tanakpur Pithoragarh all weather road पर काम करने के अलावा लिपुलेख तक सड़क का निर्माण भी किया है और इसका विस्तार किया जा रहा है। अमेरिका के लॉस एंजलिस में आजकल चोरियां बहुत बढ़ गई है। लोग ऑनलाइन खरीदारी के लिए जो ऑर्डर दे रहे हैं, उन्हें डिलीवरी करने वाली गाड़ियों से पैकेट चुराए जा रहे हैं और उनके कार्टून को खोलकर उसे रेलवे ट्रैक पर फेंक दिया जा रहा है। रोजाना हजारों की संख्या में हो रही इस तरह की लूट की वजह से ऐसा लगता है कि जिन लोगों ने सामान खरीदने का ऑर्डर दिया होगा, उनके पास वह सामान कभी नहीं पहुंचेगा। पिछले कुछ समय में इस तरह की घटनाओं में काफी वृद्धि हुई है और पुलिस भी तेजी से कार्रवाई कर रही है। लॉस एंजलिस और कैलिफोर्निया में रेल की पटरियों के किनारे खाली गत्ते के पैकेट इतनी बड़ी-बड़ी संख्या में फैले हुए हैं कि उनके फोटो और वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने लगी है। शिपिंग कंपनियों का कहना है कि पिछले कुछ समय में उन्होंने इस तरह की चोरी की संख्या में तेज वृद्धि दर्ज की है। इस तरह के बॉक्स यूपीएस, अमेजॉन और फेडेक्स जैसी कंपनियों के हैं। अगर बात देश के सबसे बड़े रेल रोड कंपनी की करें तो यूनियन पैसिफिक ने कहा कि अब यह चोरी की बढ़ती घटनाओं की वजह से लॉस एंजलिस काउंटी तक सामान ले जाने से परहेज कर रही है। पिछले साल की तुलना में इस साल कुरियर पैकेट चोरी होने के मामलों में 160 फीसदी तक की वृद्धि देखी गई है। हाल में चीन के विदेश मंत्री वांग यी मालदीव और श्रीलंका के दौरे पर थे। रिपोर्ट्स बताती है कि वांग का यह दौरा नाकामयाब रहा, क्योंकि श्रीलंका और मालदीव सरकार ने महसूस किया है कि चीन द्वारा उनकी संप्रभुता को कर्ज जाल के जरिए धीरे-धीरे खत्म किया जा रहा है। दोनों देशों को संप्रभुता की अधिक चिंता रही। मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम सोलिह ने भारत के साथ अधिक निकटता से बातचीत करके चीनी प्रभाव और कर्ज के जाल को सीमित करने की कोशिश की है।
दूसरी तरफ श्रीलंका की इकोनॉमी की हालत किसी से छिपी नहीं है। देश एक गहरे आर्थिक संकट में उलझा हुआ है। नवंबर 2021 में श्रीलंका का विदेशी मुद्रा भंडार करीब 1.6 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक गिर गया है, जो कि सिर्फ एक महीने के आयात को बनाने के लिए पर्याप्त है। एक यूरोपियन थिंक टैंक का कहना है कि श्रीलंका देश की गंभीर आर्थिक स्थिति को लेकर परेशान है। जब उसने चीन की चाल को समझ लिया तो सीधे भारत से गुहार लगाई और भारत उसके मददगार के रूप में खड़ा होने जा भी रहा है। इस बदले हालात से हालांकि चीन को तीखी मिर्ची लगी है, वांग ने अपने दौरे के दौरान भी इस तथ्य को महसूस किया है, इसलिए चीन की हालत खिसियानी बिल्ली जैसी हो गई है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।